question 5 factorize the expressions and divide them as directed देखिए इसको factorize करना है और क्या करना है इसके बाद जो direction मनतब इससे इसको क्या करें हम divide करें कैसे करेंगे number 1 दिया हुआ है y square plus 7y plus 10 divided by y plus 5 तो इसको हम लिख सकते हैं y square plus 7y plus 10 by यह divide था इसको y लिख सकते हैं और y plus 5 क्या होगा नीचे हो जाएगा अब देखिए उपर वाला को क्या करना है हमको factorize करना है तो उसका नियम क्या है कि y square के जो coefficient होता है यहां पर कुछ नहीं है यानि क्या है एड करके या फिर subtract करके हमको 7 लाना है तो हम देख रहे हैं यह वाला 5 plus 2 करेंगा तो क्या होगा 7 होगा तो इसको हम यहां पर apply करेंगा तो लिखेंगे कैसे y square देखिए first और last में कोई change नहीं होगा इसमें क्या करेंगे first 2 में से कुछ common निकालेंगे और second 2 में से common निकालेंगे अब देखिए क्या common कर रहा है यहां y square है यहां पर y square मतलब क्या y into y यहां पर एक y है तो दुनों में से y को हम कमल लें यहां 2 y में से यहां पर आपको y नज़रा रहा है और यहां पर क्या है 5y अगर 5y में से 5 को common लेंगे तो क्या बचाएगा y plus 10 में से 5 को common लेंगे या नि 10 को क्या लिख सकते है टू इन्टू 5 वाइप फाइब क्या बचा 2 देखिए first bracket second bracket क्या हो गया तो यह first bracket second bracket क्या हो गया यह सेम हो हम common ले लेंगे वाई प्लस टू निकल गया तो यहां क्या बचा वाई बचा प्लस यहां से वाई प्लस टू निकल गया तो क्या बचा फाइब बचा अब नीचे में रहाए था y plus 5 तो हम चाहें तो यह y plus 5 और y plus 5 इसको हम क्या करेंगे काट तेंगे तो यहां पर क्या बचा एंसर में आ गया y plus 2 एंसर हो गया 1 का बनाते सकेंड इसकेंड कोस्टन 2 क्या दिया हुआ है m2-14m-32 यह किसे डिभाइड हो रहा है यह डिभाइड हो रहा है m plus 2 से तो इसको हम लिख सकते हैं क्या इसको हम लिख सकते हैं m2-14m-32 by इसको हम लिख सकते हैं m plus 2 ठेक है तो उपर क्या करेंगे फैक्टर करेंगे तो क्या करते हैं m2 अगल में क्या यानि इसका कोफेसियंट कुछ नहीं यानि वन है वन और 32 को इंटू करेंगे तो क्या आएगा 32 यानि फर्स्ट लास्ट को इंटू करेंगे 32 अब 32 को तोड़के हमको बीच वाला यह नहीं क्या दिखाना 14 दिखाना तो देखिए 1 का अब रिपीट होने लेगा 8 का टेवल मेंगा 16 का 32 का तो यह हो गया यह तीनों में से किसी को भी हमको या तो जोड़के या फिर घटा के हमको क्या करना 14 लाना है तो आप देखिए जैसे इसको एड करते 32 प्लस 1 33 हुआ और माइनस करेंगे 31 यानि यह तो होगा नहीं यह भी क्या है माइनस का तो जब जोचीज का साइन रहता है वह बढ़ा होई लिगते रहें यहां पहीं तो बड़ा में माइनस का साइन डिठा में प्लस का साइन इसको लिग देंगे हैं मगों मैं स्क्वार और विच सेंज editsbook माईनस 1-1 एम ला छो लास्धिए निकल लिए यहां पर क्या बच गया माइनस स्टीन को कॉमन ले ले तो यहां पर सिफ्क्रिया बचएगा माइनस कमन लेते साइन चेंज होता है यह माइनस से साइन चेंज करके प्लस हो गया 16 निकल लिए अब यहां मााइनस था माइनस को मन लेने के रहाए और सब में साइन चैंज भी दोनों में तो कोमन निकल लेते हैं प्लस तो अब यहां से M plus 2 निकला तो क्या बच्छा M बच्छा प्लस यहां से M plus 2 निकला तो क्या बच्छा माइनस माइनस बचेगा माइनस 16 बाई यह क्या हो गया M plus 2 M plus 2 M plus 2 कट गया answer मेंना क्या है M minus 16 यह का second बना ते question 3 question 3 क्या है 5 P square minus 25 P plus 20 यह divide किससे हो रहा है P minus one से तो देखिए इसको हम क्या लिख सकते इसको हम लिख सकते हैं 5 P square minus 25 P plus 20 by यहां लिख सकते है P minus 1 ठेका आप देखिए यहांपे 5 यहां पे 25 यहां पे 20 यह सब में यह से चाहे तो वह 5 common ले सकते हैं क्या लिए यहां से 5 common निकला तो यहां पर किया बच गया P square बचा 25 को लिख सकते हैं 5 into 5 5 common निकलेगा एक फूर्ट क्या बचेगा एक 5 बचेगा फिर 20 को लिख सकते हैं 5 into 4 फाइब को मन निकला तो क्या बचा बचा फूर बाई नीचे क्या हो गया P minus 1 इक्वल टू अब हम उसी तरीका से करेंगे P3Ware coefficient क्या है वन वन इन्टो फॉर क्या आया है फोर आया वन कर टेबल में फोर आता है और फोर तो देखिए हमें को दिखाना किया बीच वह लग बीच में क्या है 5 दिखाना तो फाइब किस से आ रहा है टू 4 plus 2 5 नहीं आएगा 5 आएगा 4-1 करेंगे तो 5 हो जाएगा यहां साइन किस चीज़ का है माइनस का यहां पर माइनस लिखेंगी हैं-4-1 मैस 5 तो चलिए 5 रहने देते हैं अब यहां पर हम क्या लिख देंगे यहां पे हम हम लिख देंगे पी स्कॉयर ठीक है माइनस बीच में चेंज करके देखिए वन यानि पी लिख सकते हैं वन पी लिखने है ज़रूत में पी यानि वन पी होता है माइनस फूर पी और लास्ट वाला सेम टो सेम उतरे बाई नीचे क्या बचा पी माइनस वन अब चली क्या से करें हैं अब अब दिखें क्या निकलेगा यहां ठोने क्या है लिएक यहतकर निकल यहां भूट अब दूसरा सफैंज काम लें लेंगे इस के साथ किया एगा माइनस डिया माइनस को को ले माइनस में था यह het u बचा भुचा आप यहांपे होगा भाई देखिया हम नीचे हम लिख देते हैं भी माइनस बचा और अब बिया दो कोमन ले लेते हैं यहां से माइनस नितला तो यहां पर माइनस 16 इसको डिवाइड कर रहे हैं 2y z प्लस 8 से देखे क्या होगा तो इसको हम लिख सकते हैं क्या 4y z यह हो गया z square प्लस 6z माइनस 16 यह डिवाइड था तो य लिख देते हैं 2y और यहां पर हो जागा z प्लस 8 अब देखिए यह 2 से काटेंगे फोर को कि यह 2 हो गया yy कट गया तो यहां पर क्या बचा है यहां पर बचार 2z और यह हो गया z square प्लस 6z माइनस 16 बाइड प्लस 8 अब फिर क्या करेंगे इसको फैक्टर करेंगे फार्स्ट और लास्ट इंटू करेंगा 16 है यहां पर जेड है कुछ नहीं क्या 1 1 और 16 इंटू करेंगे कितना आएगा 16 आएगा 1 कर टेबल में 16 आता है सब्सक्राइगा तो आपका प्लस आएगा अपका जेड स्कॉाइर प्लस यहां पर लिख सकते हैं 8 z minus 2 z आप इसको पहले minus 2 z भी लिख सकते थे बाद में plus 8 z आगे पीछे लिखे कोई फरक ने पड़ता है minus क्या हो गया 60 by z plus 8 ठेक है आप इसको हम इधर बना देते है तो क्या होगा देखिए equal to अब यहाँ पे हम लिखेंगे 2 z bracket क्या नीकर रहा है स्वारीस पड़्य भी राजाई यहां से निकल गया क्या बच गया एठ बच गया ठेक है ओर अब देखिए यहां पे क्या था हमको इसा चीज कॉमण लेना है इस ब्रेक़र का यहां पे हमको दीख रहा है लेकिन यहां Z के साथ कि है माइनस टू है तो अगर हम माइनस टू कोमन ले लिए हम बताए थे माइनस टाइन चेंज करके क्या हो जागा प्लस और टू जो है कोमन निकल जाएगा तो इसी बचेगा जेट ठीक है माइनस था यह भी साइन प्लस 8 यह हुआ मेरा 2 जेड और यहां पर भी जेड प्लस और रैकेट है बच्छा चेड मायनस टू इनस प्लस फाइड देखें क्या दिया हुआ है 5PQ और P square minus Q square divided by 2P और P plus Q तो इसको हम लिख सकते हैं किया 5PQ और फिर यह हो जागा P square minus Q square by यहाँ divide था इसको लिख दिये हैं by और क्या था 2P और फिर P plus Q तो देखिए यह P यह P यहाँ पर कट गया तो पर क्या बचा है? यहाँ पर बच गया 5Q और यहाँ बचा P square minus Q square by यहाँ बचा 2 और P plus Q तो यहाँ पर एक हम फॉर्मुला लगाएंगे फेक्टराइज करने के लिए इसको एक फॉर्मुला क्या लगेगा? फॉर्मुला हम पहले भी पढ़े हैं A square minus B square A के जगाँ पर क्या है? P तो A plus B लिखे हैं तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं क्या? P plus Q उसी तरीका से फिर A के जगाँ पर क्या है? P तो लिखेंगे P और B के जगाँ पर क्या था? Q P minus Q Y यह हो गया 2 P plus Q तो P plus Q, P plus Q कट गया यह 5 by 2 है, इसको अलग से नंबर लिख देते हैं 5 by 2 अब क्या बचा? उपर बचा था Q और P minus Q यह होगे नंबर 5 बनाते हैं नंबर 6 Question 6 देखे, Question 6 में क्या दिया हुआ? 12 X Y 9 X square minus 16 Y square यह divide किससे हो रहा? 4 X Y 3 X plus 4 Y equal to इसको हम क्या लिख सकते हैं? इसको हम लिख सकते हैं 12 X Y 9 X square minus 16 Y square यह divide था, इसको हम लिख सकते हैं 4 X Y और यह हो जागा 3 X plus 4 Y तो यहाँ पे यह 4 से हम काटे हैं किसको 12 को तो हो जागा 3 यह X, यह X कट गया Y Y कट गया क्या बचा है? यहाँ पे बच गया 3 और यह हो गया 9 X square minus 16 Y square by 3 X plus 4 Y तो देखिए यहाँ पे अब हम इसको करेंगे क्या? यहाँ पे भी formula लगेगा A square minus B square का formula तो हम यहाँ पे जैसे उसमें था P square minus Q square तो यहाँ पे आपको यह पुरा square नहीं है सिप X square है क्योंकि 9 का square नहीं है तो इसको ऐसा लिखेंगे कि A square का form में हो तो इसको कैसे लिख सकते हैं? 3 और इसको हम लिख सकते है 9 को 3 और X यह पूरा का whole square देखिए 3 X का whole square करेंगे 3 का square करेंगे 9 X का square करेंगे X का square फिर सेम चीज जा गया minus 16 को हम लिख सकते है 4 और Y का यह हो जाएगा whole square तो 4 का square करेंगे 16 Y का square करेंग Y square Y नीचे क्या बचा? 3 X plus 4 Y तो यह देखिए आप कि यहाँ पर यह A square हो गया minus B square इस form में हो गया तो इसको हम क्या लिख सकते है? A plus B A minus B यहाँ पर लिखेंगे 3 A plus B यानि A के जगा पर क्या था? 3 X plus B के जगा पर क्या है? 4 Y और फिर लिख सकते है A minus B यानि 3 X minus 4 Y Y यहाँ नीचे क्या बचा है? यहाँ पर बच गया 3 X plus 4 Y देखिए यह 3 X plus 4 Y यहाँ पर 3 X plus 4 Y यहाँ पर देखिए कोस्चन 6 बनाते है 7 कोस्चन 7 देखिए कोस्चन 7 क्या दिया हुआ है? 39 Y क्यूब 50 Y स्क्वार minus 98 divided by 26 Y स्क्वार 5 Y plus 7 इसको हम लिख सकते हैं 39 Y क्यूब 50 Y स्क्वार minus 98 और यह दिवाइट था देखिए देखिए 26 Y स्क्वार 5 Y plus 7 तो देखिए 13 का टेबल से काटेंगे 2 बार में 26 3 बार में 39 Y स्क्वार से Y क्यूब को काटेंगे तो क्या बचेगा Y पावर 3 ए 2 उपर जाएगा पावर माइनस होगा सिफ 1 बचेगा यानि सिफ Y बचा अब यहाँ पर क्या बचा यहाँ पर बच गया 3 Y यहाँ होगया 50 Y स्क्वार माइनस 98 और नीचे बचा 5 Y प्लस 7 तो इसको हम यहाँ पर रिखे क्या करेंगे इसको हम यहाँ पर क्या करेंगे यहाँ हम लिख देंगे 3 Y और यहाँ से हम 2 को कोमन निकाल लेते तो 50 में से जब 2 को कोमन निकालेंगे 50 को हम लिख सकते हैं 2 into 25 तो 50 में से 2 जब कोमन निकला क्या बचा 25 और Y स्कॉर था जब भी आप कोमन लिजे कोमन लेने के मतलब होता अगर आप कोमन किसी से भी ले रहे हैं तो उस नंबर जो भी चीछ कोमन निकालेंगे तो हम लिख सकते हैं जैसे कि अगर यहाँ पर 50 था 2 कोमन निकालेंगे कि अतना आया 25 वह लिख दिए उसी तरीका से जब 2 कोमन लिए तो 98 है इसको 2 से डिवाइट करेंगे तो क्या होगा यहाँ पर जाएगा 4 और 9 कोमन लेने का यह भी एक तरीका है यह क्या होगे 2 5Y प्लस 7 यह 2 यह 2 कट गया यह 3Y अब 25Y स्कॉयर है तो इसको हमको देखे लिखना है A स्कॉयर माइनस B स्कॉयर का फोम है तो 25Y स्कॉयर को हम लिख सकते हैं 5Y का होल स्कॉयर 5 का स्कॉयर करेंगा 25Y का स्कॉयर करेंगा Y स्कॉयर माइनस 49 को हम लिख सकते हैं 7 का स्कॉयर क्या है 49Y यहाँ पर क्या होगे 5Y प्लस 7 अब यह क्या बचा है यहां पर यहां पर बचा है 3y यह हो गया a square minus b square तो इसका formula क्या होता है a plus b a minus b a के जगा पर क्या था 5y plus b के जगा पर क्या है 7 फिर लिखेंग a minus b a के जगा पर क्या है 5y minus b के जगा पर क्या है 7 by यहां पर होगा यह 5y plus 7 यह 5y प्लस 7, 5y प्लस 7 कट गया अब यहाँ पर आपको क्या बचा? यहाँ पर बचा 3y और 5y माइनस 7 एंसर